Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस में हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं, हर एक न्यूज़ को प्रीलिम्स और मेंस के बेसिस में नोट्स के फॉर्म में डिस्कस करते हैं। प्लस दूसरा हमने क्या ऐड किया है कि जो भी न्यूज़ होगी उससे कैसा क्वेश्चन फ्रेम होगा, हर एक न्यूज़ के बेसिस में हम आपको बताते हैं, चाहे वो प्रीलिम्स का क्वेश्चन हो या मेंस का क्वेश्चन हो, राइट। और हर daily Monday to Friday answer writing भी करते हैं, तो हम प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों की ही तैयारी हिंदू न्यूज़पेपर से कर लेते हैं, राइट। तो सबसे पहला हमारा सेक्शन रहता है कि ओवरऑल न्यूज़पेपर को पढ़ लेना, यानी कि दो मिनट में सौ खबरें। दिल्ली रायोट्स आपको हुए थे पता था नॉर्थ ईस्ट में, तो बहुत सारे बच्चों को, स्टूडेंट को जेल में डाल दिया गया था अंडर द UAPA act. ये क्या है उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। Variant of concern A Y dot one ये क्या है इसको डिस्कस करेंगे। नाउ आईएमडी ने कहा है मानसून कुछ डिले हो सकता है बाय अ वीक, तो आईएमडी के बारे में डिस्कस करेंगे। नॉर्मल या डेली के बेसिस पर हम डिस्कस करते हैं। सबसे बड़ा आज टॉपिक हम करेंगे रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम। ये प्रोजेक्ट है क्या, ये दिल्ली स्टार्ट कर रही है, तो ये आरआरटीएस प्रोजेक्ट है क्या, ये क्या कोई ट्रेन है, क्या ये कोई बस है या कोई स्पेसशिप है, ये डिटेल में डिस्कस करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जो इटालियन मरीन्स हैं उनके अगेंस्ट ट्रायल जो है क्लोज कर दिया है, क्योंकि इटालियन की सरकार ने यार जो है एक्स ग्रेशिया दे दिया था, कंपनसेशन दे दिया था हमारे मछुआरे को। अब बट इसके पीछे यूएन क्लॉज का क्या मुद्दा है उसको मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा। कल की ही एडिटोरियल की घिसी पिटी चीज़ें, कल मैंने इन्फ्लेशन, भारत में कैसे महंगाई मापी जाती है वो बताया था। वेरिएंट, म्यूटेशन, इनमें डिफरेंस क्या होता है इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को मैं आज फिर से आपको आंसर राइटिंग के फॉर्मेट में बताऊंगा। इलेक्टोरल बॉन्ड्स बताएंगे। क्रिप्टो करेंसी, एल सल्वाडोर एक ऐसा देश जो पहली बार, पहला दुनिया भर में एक ऐसा देश जिसने आ, जो है बिटकॉइन को as a legal tender accept कर लिया है, राइट। इथेनॉल के प्रोडक्शन में गेहूं का यूज़ कर रहे हैं। गवर्नमेंट ने कंफर्म किया है कि पहली वैक्सीन से डेथ हुई है, एक अड़सठ साल का आदमी थे, उनको एलर्जी हुई थी जनरली, ठीक है। तो ये डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं। नाउ आप सोशल मीडिया से कट भी हैं तो आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन जरूर ज्वाइन करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो आपको UPSC के जेन्युइन स्टडी मटेरियल देते हैं। उनमें से एक चैनल है pr publication. सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ यहाँ पर होता क्या है, देखिए डेली के बेसिस पे एक UPSC मेंस क्वेश्चन हम डेली के बेसिस पे देते हैं आपको, मंडे टू फ्राइडे। और जो हमारे पेड यूज़र हैं उनकी, चाहे आप हिंदी माध्यम से हो या आप अंग्रेजी माध्यम से हो, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के बेसिस में। और क्वेश्चन ऐसा नहीं होता कि रैंडम दिया जाता है, क्वेश्चन ऐसा होता है जो मोस्ट एक्सपेक्टेड होता है। जैसे कल हमने गवर्नमेंट स्कीम के बेसिस पर क्वेश्चन दिया था कि one nation one ration card scheme क्या है, चैलेंजेस और सॉल्यूशंस क्या है, ये मैंने करवाया भी था। ऐसे ही डेली के बेसिस पे आपको हमारे पेड यूजर के जो आंसर राइटिंग जो करते हैं उनका हार्डवर्क मैं आपसे शेयर कर देता हूँ, राइट।
तो इस फ्री ग्रुप में ये सब आंसर राइटिंग डेली के बेसिस पर आपको मिल जाएंगी। बट अगर आप चाहते हैं अपनी UPSC की तैयारी pr publication के गाइडेंस में रहकर करना अफोर्डेबल प्राइसेस में, पूरे एक साल तक सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का yearly plan है, जिसमें पूरे एक साल तक the Hindu के notes, daily answer writing Monday to Friday, N C R, N C R T six to twelfth notes और फोन गाइडेंस आपको मिल जाती है। बट अगर आप एन सी ई आर टी भी रिवाइज कर रहे हैं तो N C E R T test series है, सिक्स टू ट्वेल्थ सभी सब्जेक्ट चैप्टर वाइज टेस्ट आपको मिलेंगे डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ, जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी इंक्लूड होंगे। UPSC CSAT का वीडियो कोर्स रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ साथ आपको ट्रिक बताई जाएगी। तो तीनों ही प्लान अगर आप एक साथ लेते हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आप अवेल कर पाएंगे। जो टेस्ट सीरीज है और UPSC CSAT course है ये लाइफ टाइम है, यानी कि एक बार आपने ले लिया फिर लेने की जरूरत नहीं है। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे, जहां पर सभी मटेरियल आप एक साथ एक्सेस कर सकते हैं। नाउ आप सब लोगों को पता है दिल्ली में रायोट्स हुए थे, दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट पार्ट में, ठीक है, कहाँ पर, जैसे ये दिल्ली है, दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट हिस्से में बहुत सारे रायोट्स हुए थे, बहुत सारे हिंदू मुस्लिम के बीच बेसिस पे बीच में बहुत ज़्यादा दंगे देखने को मिले थे, बहुत सारे लोगों की जान भी गई थी। तो इस समय बहुत ज़्यादा बच्चों को भी, जो जर्नलिस्ट थे, स्टूडेंट थे, उनको जेल में डाल दिया गया था और बोला गया था कि आप प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हो, आप एक टेररिस्ट एक्टिविटी जो है स्टार्ट कर रहे हो। तो वहीं पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यार आप राइट टू प्रोटेस्ट को टेररिस्ट एक्टिविटी घोषित नहीं कर सकते। बट बात ये आती है, आपके माइंड में क्वेश्चन होगा, ठीक है सर आपने ये तो बता दिया इनको जेल में डाला गया, बट इनने किया क्या? देखिए बहुत सिंपल सी बात है, अभी जो आया था सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, अब इससे पहले तो तीन किसान के कानून आए थे जिसमें किसान प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है, ये सब चीज़ें होंगी। अब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में ये शाहीन बाग में भी चल रहा था यही पूरा, और नॉर्थ ईस्ट में इसी वजह से दंगे भी हुए हिंदू मुस्लिम के बीच में। तो अब जो जो लोग यहाँ पर देखने को मिले थे, सरकार ने उनको क्या कर दिया, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के कनेक्शन में नॉर्थ ईस्ट में जो दिल्ली राइट्स हुए थे 2020 में, उनके अंदर जेल में डाल दिया। अब बहुत सारे लोगों को अब तीन जो है स्टूडेंट को बेल भी मिल चुकी है, बट मेन मुद्दा ये आता है कि ठीक है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बेसिस पे इनको जो है जेल में डाला था। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट ये कहता है कि पर्टिकुलर जो हमारा पड़ोसी देश है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, इन देश में जो माइनॉरिटीज़ हैं, जैसे एक्सेप्ट मुस्लिम, मुस्लिम को छोड़कर हिंदू जो परसिक्यूटेड माइनॉरिटी है, ठीक है, जो परसिक्यूट हो रही है क्योंकि ये देश में मुस्लिम ज़्यादा है, हिंदू हो गया, बुद्धि हो गया, बुद्धिस्ट हो गया, पारसी हो गए, ठीक है, ये क्या है भारत में आ सकते हैं, पाकिस्तान की नागरिकता होगी बट भारत में आ सकते हैं। ये ये था सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, राइट। अब हम जान लेते हैं इससे प्रीलिम्स का क्वेश्चन क्या आएगा। एक तो यूएपी पूछा जा सकता है, मेंस का क्वेश्चन ये आ सकता है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में आप तर्क दीजिए, कुछ पॉजिटिव पॉइंट दीजिए, कुछ नेगेटिव पॉइंट दीजिए, ठीक है। नाउ हमारा काम है यूएपीए एक्ट को पढ़ाना, अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट। हाल में बहुत सारे जर्नलिस्ट स्टूडेंट को अरेस्ट कर लिया गया था अक्रॉस द कंट्री। ये एक्ट पास हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में, ये चीज़ याद रखना। और इसमें क्या हो सकता है कि किसी एक इंडिविजुअल के अगेंस्ट, किसी एक ग्रुप के अगेंस्ट कार्रवाई की जा सकती है, एक्शन लिया जा सकता है अगर वो भारत की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, सॉवरेनिटी को डिसरप्ट करे, वायलेट करे। एक्ट पावर देता है केंद्र सरकार को, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को, of which if the centre deems an activity as an unlawful, मतलब केंद्र सरकार बता सकती है कौन सी एक्टिविटी अनलॉफुल है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि यार इसमें सबसे बड़ा जो पनिशमेंट है वो डेथ पेनाल्टी भी हो सकती है एज एन हाईएस्ट पनिशमेंट। तो यूएपी के अंदर चाहे इंडिया का है या फॉरेन का नेशनल है, उनको दोनों को ही एक्शन उनके अगेंस्ट लिया जाएगा, ठीक है। अगर even if crime is committed on foreign land outside India, अगर अफगानिस्तान में भी हो रहा है, पाकिस्तान में भी हो रहा है या दूसरे देश में भी हो रहा है, फिर भी उसके अगेंस्ट सेम कार्रवाई होगी अगर उसका कनेक्शन पूरा भारत से है तो। 2004 में इसमें एक्ट में 1967 के एक्ट में सुधार किया जाता है और यहाँ पर टेररिस्ट एक्ट को ऐड कर दिया जाता है। यानी कि यहाँ पर किसी एक ऑर्गेनाइजेशन को, जैसे होता ना एक तालिबान को बैन करना, आईएस को बैन करना, तो 2004 में बैन कर दिया गया। बट सबसे बड़ी बात यहाँ पर तब आती है जब 2019 का बिल आता है। देखो 2004 तक क्या था कि कोई एक अगर ऑर्गेनाइजेशन है उसको बैन कर दिया जाएगा, बट 2019 में एक ऐसा कानून, एक प्रोविजन डाल दिया गया जिसमें एक पर्टिकुलर पर्सन को भी, इंडिविजुअल को भी एज ए टेररिस्ट डेजिग्नेट किया जा सकता है। ओके, तो ये एक्ट एम्पावर करता है एनआईए टीम को कि आप उस पर्सन की प्रॉपर्टी को सीज कर सकते हो, राइट। तो ये पूरा हमने यूएपीए पढ़ लिया है। नाउ नेक्स्ट है, देखिए वेरिएंट है, म्यूटेशन है, इन सब का डिफरेंस तो हम एडिटोरियल के सेक्शन में जानेंगे। बट यहाँ पर अभी क्या आपको इससे UPSC प्रीलिम्स और मेंस से क्वेश्चन आ सकता है? यस, आपसे पूछा जा सकता है वेरिएंट म्यूटेशन में क्या डिफरेंस हो सकता है। बट यहाँ पर अभी सेंटर कहती है एक नया वेरिएंट आया है, डेल्टा का ही ये पार्ट है, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में देखने को मिला। ए वाई डॉट वन इसका नाम दिया है, is not a variant of concern. Variant of concern कौन होता है? सिंपल सी बात है, जो मैं कहूँगा पर्टिकुलरली 10 से 12 से कंट्री के साथ फैला हुआ हो, तो ऐसा जो वेरिएंट होता है उसे वेरिएंट ऑफ कंसर्न बोलते हैं। मतलब जो बहुत सारे देशों में फैला हो, स्प्रेड होने के चांसेस और ज़्यादा होते हैं, उसे वेरिएंट ऑफ कंसर्न का कैटेगराइज दे देता है डब्ल्यू एच ओ, राइट।
तो ये क्लोजली रिलेटेड है डेल्टा वेरिएंट का, और डेल्टा वेरिएंट वो है जो इंडिया में आइडेंटिफाई किया गया था, बट उसे इंडिया वेरिएंट नहीं कहेंगे। और अभी तो डब्ल्यू एच ओ ने यह भी कहा है कि किसी भी वायरस का नाम उस कंट्री के ओरिजिन के नाम से नहीं देंगे, ब्राज़ील, यूके वेरिएंट ऐसा नहीं देंगे, क्योंकि इससे जीनोफोबिया बहुत ज़्यादा बढ़ता है। जीनोफोबिया का मतलब क्या होता है कि हम किसी एक पर्टिकुलर देश के इंडिविजुअल के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन ले आते हैं अपने मन में। जैसे हमको लगता है कि कोरोना वायरस चाइना से आया है, तो हमारे जो भाई लोग हैं नॉर्थ ईस्ट में, अरुणाचल, आसाम, तो हल्के से जो फिजिकल अपीयरेंस है वो चाइनीज़ होते हैं, तो इतना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। जब आप दिल्ली यूनिवर्सिटी पर जाओगे तो वहाँ पर उनको मोमोज कह के चढ़ाया जाता है, बहुत ज़्यादा स्पिट किया जाता है, ठीक है, तो जो कि बहुत ज़्यादा गलत है। मैं कहूँगा कि इनके जो ऐसे हैं इनके अगेंस्ट स्ट्रिक्टली एक्शन लेना चाहिए। ओके, तो उसी को कहते हैं कि अगर डब्ल्यू एच ओ ने यही बोला कि अगर हम किसी देश के नाम पर उस वायरस का नाम रखें तो वो जीनोफोबिया बढ़ाता है। ओके, जो कि मैंने प्रॉपर हर चीज़ बता दिया। अब इससे क्वेश्चन कैसे आएगा, तो यहाँ पर से क्वेश्चन आ सकता है कि वेरिएंट म्यूटेशन में डिफरेंस, मेंस में कोई क्वेश्चन आएगा क्या? नहीं आएगा, राइट। और मेंस में एक चीज़ आ सकती है जो मैंने अभी आपको बताया कि डब्ल्यू एच ओ ने क्यों कंसिडर नहीं किया कि कंट्री के नाम पर वायरस का नाम देना चाहिए, ठीक है, उसके पीछे रीजन बता दिया, because it creates the xenophobia, right. पहले पेज में और कोई न्यूज़ है हमारे लाइक प्रीलिम्स और मेंस के लिए? नहीं। ओके, चलिए नाउ नेक्स्ट है मानसून डिले हो सकता है, एमडी ने बोला westerly trough has impeded the rapid progress of monsoon in the north west India, और सात से दस दिन और लेगा मानसून आने में, मतलब बारिश होने में। बट यहाँ पर तो उत्तराखंड में तो मानसून ऐसा शुरू हो रहा है, बिन बादल बरसात हो रही है, राइट। चलिए आईएमडी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। वर्ल्ड की और इंडिया की बेस्ट मेट्रोलॉजिकल सर्विस प्रोवाइड करती है, मेट्रोलॉजी, सिस्मोलॉजी या दूसरे सब्जेक्ट के बारे में। अठारह सौ पचहत्तर में बनी थी, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर करती है, नई दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है और सभी डिपार्टमेंट को ये जानकारी देती है about the monsoon, heat waves, cold waves, heavy rain. आपसे मैं पूछना चाहूँगा what is heat wave, plain में और माउंटेन एरिया में हीट वेव किसे कहेंगे? नाउ नेक्स्ट है national capital regional transport corporation Tuesday को साइन किया एक एमओयू एसईसीआई के साथ, सोलर एनर्जी कॉर्पोरेशन के साथ, ताकि to harness blended renewable energy for RRTS system. मतलब blended energy, blended renewable energy होती क्या है? देखिए अगर मैं ब्लेंडेड के बारे में बात करूंगा तो आपने इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल के बारे में भी सुना होगा। तो क्या हम ये इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल के बेसिस पर मेंस का क्वेश्चन कर चुके हैं, यस, बट अभी बात ये आती है कि आरआरटीएस प्रोजेक्ट एक तरह से ट्रेन है, तो इसके लिए रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जैसे सोलर एनर्जी कॉर्पोरेशन के साथ एनसीआरटीसी ने एमओयू साइन किया है ताकि आरआरटीएस प्रोजेक्ट के लिए रिन्यूएबल एनर्जी का ही यूज़ किया जाए। बट बात ये आती है कि ठीक है, क्वेश्चन तो आप समझ गए कि आरआरटीएस प्रोजेक्ट के लिए रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ करना चाहिए, और बट आरआरटीएस सिस्टम है क्या, इसको मैं डिटेल में डिस्कस कराऊंगा। तो ये डायरेक्टली आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि with respect to RRTS project choose the correct option. एक तो ये होगा, इसमें कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होगी कि कितनी लंबी ट्रेन है, कितना लंबा रूट है, कितने उससे चलेगी, ये सब डिटेल में डिस्कस होगा। ओके, बट मेंस में कैसे हो सकता है, क्या मेंस में डायरेक्टली आरआरटीएस प्रोजेक्ट के बारे में पूछा जाएगा? मेंस में बहुत कम चांसेस है, बट इनडायरेक्टली आप लिख सकते हो कि यस, वैकुलर पॉल्यूशन इतना ज़्यादा होता है तो आरआरटीएस प्रोजेक्ट हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे दिल्ली मेरठ में हुआ है। ओके, बट आरआरटीएस को करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा। नेशनल हाईवे सिटीज़ कनेक्टेड, इस तरह से UPSC में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपसे पूछा जाएगा नेशनल हाईवे फोर चेन्नई और हैदराबाद वाला है क्या, नेशनल हाईवे सिक्स मुंबई और कोलकाता वाला है क्या? आप कहोगे सर क्या UPSC ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन पूछती है? यस, मैं कहूँगा हाँ ये पूछती है। नेशनल हाईवे फिफ्टीन अहमदाबाद और जोधपुर। आप जहाँ से चलते हो, आप एक जगह से दूसरी जगह विजिट करते हो, आप हरियाणा में ही रहते हो, उत्तराखंड में ही रहते हो, बट कभी ये सोचा है कि इतना ज़्यादा कोई तमिलनाडु चले जा रहा है, कोई केरला चले जा रहा है, तो नेशनल हाईवे कुछ आपको याद करने पड़ेंगे बहुत सारे। चलो आपसे एक क्वेश्चन है, काजीरंगा नेशनल पार्क से क्या कोई हाईवे जाता है? अगर जाता है तो वो कौन सा हाईवे है, नहीं जाता है तो नो लिखना है, जाता है तो कौन सा हाईवे जाता है। तो आप लोगों को ये वाला आंसर भी आंसर करना है कमेंट बॉक्स में। आपसे प्रीलिम्स में थोड़ा सा और ज़्यादा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा आप लोगों के लिए, बहुत ज़्यादा हर चीज़ मैं ही करके दूंगा तो ये सही बात नहीं है। विच इज करेक्टली मैच्ड है, वन एंड टू थ्री वन टू थ्री, इनमें से कौन सा सही मैच है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपने आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। बट मेरा काम यहाँ पर है आप लोगों को about the R R T S train के बारे में बताना, या प्रोजेक्ट आप कह सकते हो। इसका economics mains paper three, infrastructure, energy, ports, roads, airport, railway के अंदर अब पूछा जाएगा। दिल्ली मेरठ आरआरटीएस एक 82.15 किलोमीटर लॉन्ग अंडर कंस्ट्रक्शन अभी चल रहा है, ठीक है, पूरी तरह बना नहीं है। Semi high speed rail corridor है जो दिल्ली, गाजियाबाद और मेरठ इन तीन रूट को कनेक्ट करता है। ये एक रीजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम है। ये किसका प्रोजेक्ट है? एनसीआरटीएस का प्रोजेक्ट है। अब जब कोई भी इस रेल में बैठेगा, इस ट्रेन में बैठेगा, तो मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर होगी और डिस्टेंस जो है दिल्ली और मेरठ की वो सिर्फ बासठ मिनट में कवर हो जाएगी, जो कि एक घंटा बहुत अच्छी है। With radiating stainless steel outer body, these aerodynamics RRTS train will be light weight and fully air condition. Each car will be have six automatic plug in type wide doors, three on each side for ease access and exit. लोग आ भी सकते हैं, जा भी सकते हैं। और इसकी स्पीड देख लो। और ये सिंपल सी बात है यार, इसके लिए आप रिन्यूएबल एनर्जी के लिए रिन्यूएबल एनर्जी का फ्यूल यूज़ कर रहे हैं तो और ज़्यादा ये इन्वायरमेंट को भी बचाएगी, लोगों का टाइम भी बचाएगी। ओके, तो इंफ्रास्ट्रक्चर एनर्जी पोर्ट्स में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नाउ नेक्स्ट जो न्यूज़ आती है, इटालियन मरीन से है ये। जैसे यहाँ भारत के मछुआरे उसी तरह इनको वहीं के मछुआरे बोल दो, ठीक है, इटली के। अब ये इटली के मछुआरे हैं, मरीन्स हैं। तो 2012 में होता क्या है, इंडियन ओशन में ये आ जाते हैं और भारत के एक मछुआरे को मार देते हैं, ठीक है, गोली मार देते हैं। तो तब से ये केस जाता है और इंटरनेशनल लेवल पर इंडिया ये केस हार जाता है। बट उसके बाद भी इटली, जो इटली की सरकार है वो बोलती है कि हम कंपनसेशन देंगे, तो इनको कंपनसेशन भी दिया गया, जो मछुआरे हैं मछुआरों के परिवार को कुछ करोड़ रुपए दिए गए, ये भी हमने किया था। बट बात ये आती है कि ठीक है, इंडियन ओशियन में क्या होता है, देखिए समुद्र का कुछ बहुत सारे जो हिस्से होते हैं, कुछ भारत के होते हैं, कुछ इंटरनेशनल बाउंड्री होती हैं। तो भारत का कहना है कि ये तो हमारा हिस्सा था, बट इंटरनेशनल लेवल पे वो भारत वो केस हार जाती है, ठीक है, क्योंकि प्रूव नहीं कर पाती अपना पॉइंट। तो अब उनको एक्सग्रेशिया मिल ही चुका है इटली की सरकार से उन मछुआरों के परिवार को। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है जो ट्रायल चल रहा है इनके अगेंस्ट, ये दो बंदे हैं जो एक तरह से इटली के मछुआरे, मैं इनको कहूँगा, तो इनके अगेंस्ट जो ट्रायल चल रहा है अभी उसको क्लोज कर दो, क्योंकि यूनाइटेड नेशन ट्रिब्यूनल ने डिसीजन सुनाई दिया था कि ठीक है कंपनसेशन देना है तो वो दे दिया है, ठीक है, उन मछुआरों को। बट बात ये आती है, आप कहोगे ठीक है इंडियन ओशन में कहाँ तक सर ये बताओ कि इंडिया का पार्ट है, कहाँ तक हमारे मछुआरे मछली पकड़ सकते हैं, कहाँ तक नहीं पकड़ सकते हैं, इंटरनेशनल बॉडी बॉर्डर कौन सा है, नेशनल बॉर्डर कौन सा है। एक्चुअल में हुआ क्या था, ऐसे बॉर्डर लाइन है, तो यहाँ पर इंडिया का है, यहाँ पर इंटरनेशनल है, तो यहीं पर ये पूरा डिस्प्यूट हुआ था। तो इसके ही चलते बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हुआ था उन लोगों को भी, यूनाइटेड नेशन ट्रिब्यूनल को भी और अपने भारतीय ऑफिशियल्स को भी। बट बात यहाँ पर ये नहीं आती। 2012 में मैंने समझा दिया क्या पूरी स्टोरी है। अब ये बताता हूँ कि यूएन क्लॉज है क्या। देखो यहाँ पर बहुत सिंपल है, ये मान के चलो ये तमिलनाडु है, यहाँ पर लैंड है, ठीक है। अब जो यहाँ से पूरा शुरू होता है वो बेस लाइन होगा, जहाँ पर से पूरा समुद्र शुरू होता है। यहाँ तक देखो बारह नॉटिकल माइल तक ये नेशनल एयर स्पेस होता है, बारह नॉटिकल माइल तक इंटरनेशनल एयर स्पेस शुरू हो जाता है। बारह नॉटिकल माइल कौन सा है, टेरिटोरियल सी। फिर 24 नॉटिकल माइल कौन सा है, कॉन्टिगियस जोन। फिर इसी ज़मीन से 200 नॉटिकल माइल क्या है? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, सबसे बड़ी बात है, रिसोर्सेज एक्सट्रैक्ट करते हैं। फिर ये हाई सीज वाला होता है, तो ये समुद्र का हिस्सा है, तो आप सोच सकते हो ये इंडियन ओशियन है। और यहाँ पर जो ये है पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर एरिया में हमारे इटली के वो पूरा जहाज आया था और हमारे मछुआरे भी अपनी बकैती कर रहे थे, बोल रहे थे आज तो मैं इतनी मछली घर को ले जाऊँगा, बट इतने जो इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो वहाँ के एक गोली चल गई, गोली चल गई तो मछुआरा मर गया। मछुआरा 2012 में मरा था और तब से ही ये केस पूरा ये था और भारत इसमें हार गया था, सही बताऊं तो, ठीक है। अगर एक्चुअल कंडीशन बताऊं तो भारत हार गया इंटरनेशनल लेवल पे, तो बट फिर भी इटली की सरकार ने यहाँ पर कंपनसेशन दिया, तब अब कंपनसेशन दे दिया है। और यहाँ पर आपको जाना है UPSC प्रीलिम्स के लिए यूएन क्लॉज। तो उस पर्टिकुलर न्यूज़ से आपसे पूछा जाएगा यूएन क्लॉज। यूएन क्लॉज मतलब समुद्र के कानून, जिसे आप कहते हो ना समुद्र के कानून। तो United Nation Convention on the Laws of the Sea 1982 से इसे लॉज ऑफ द सी बोला जाता है। इसने समुद्र को कुछ पांच पार्ट में बांटा है, internal water, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone. मैंने एक एक करके सब आपको बताया। सबसे पहले इंटरनल वाटर, वही बेस लाइन वाला पानी जो होता है वो इंटरनल वाटर होता है, जहां पर किसी देश के बे, पोर्ट, इनलेट, रिवर, नदियां, लेक्स उस देश की होती हैं, ठीक है, जो उस समुद्र से कनेक्ट होती हैं। बट टेरिटोरियल सी से हम शुरू करेंगे। आप लोगों को बताना है एक nautical mile is equal to कितना किलोमीटर। हालांकि ये मैं बहुत बार पूछ चुका हूं, बट यार चलो रिवीजन है तो कर ही लो। बेस लाइन से बारह नॉटिकल माइल तक टेरिटोरियल सी होता है, मतलब मान के चलो ये तमिलनाडु है तो जो इंडियन ओशन शुरू हुआ ना, तो उसका बारह नॉटिकल माइल जो होगा वो टेरिटोरियल सी कहलाएगा। और एक nautical mile equal to one point eight five kilometre. और इसमें इसमें क्या होता है कि हमारा एयर स्पेस भी हमारा है, राइट, एयर स्पेस का भी, और टेरिटोरियल जो सी है उसका भी राइट हमारे पास होता है। कॉन्टिग्यूअस जोन फिर चौबीस नॉटिकल माइल तक जो जोन होता है, इसमें क्या होता है, जो सरफेस का तो हमारे पास राइट्स हैं, अधिकार हैं, बट उसमें एयर जुरिडिक्शन हमारे पास नहीं रहता है, ठीक है। फिर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ये क्या होता है, 200 नॉटिकल माइल तक है बेस लाइन से, और इसमें सॉवरन राइट होते हैं, हम एक्सप्लोर कर सकते हैं, एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, रिसोर्सेज, नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। मतलब वो 200 नॉटिकल माइल तक जितना भी पानी के अंदर कुछ भी चीज़ होगा हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, चाहे लिविंग थिंग है, नॉन लिविंग थिंग है। बट यहाँ पर हमारे एयर स्पेस नहीं होता, राइट, मतलब किसी दूसरी कंट्री का भी यहाँ पर प्लेन उड़ सकता है, ओवरफ्लाइट नेविगेशन ये हमारे पास नहीं होते, ओके। फिर हाई सीज होता है, वही कॉमन हेरिटेज, उसके बाद वो सभी यूज़ कर सकते हैं। और स्टेट्स कैन कंडक्ट एक्टिविटीज़, हम पीसफुल पर्पस के साथ रिसर्च डेवलपमेंट कर सकते हैं, marine science, under sea exploration कर सकते हैं, बट हमारा अधिकार नहीं होता यहाँ पर, ओके। तो यूएन क्लॉज भी मैंने आपको बता दिया ना। अब बात आती है कुछ एडिटोरियल्स की। इनविजिबल टैक्स, पूरी बात यहाँ पर ये आती है। होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है 25 साल में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रिकॉर्ड इसने हिट किया, nearly 13%, while retail inflation 6 month high 6.3%। Fuel prices तो ऐसे बढ़ चढ़ के बोल रहे हैं तो पूछो मत। यहाँ पर अभी जहाँ पर उत्तराखंड के चंपावत जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर मैं रहता हूँ, वहाँ पर अभी अगर मैं कहूँगा 100 रुपये का पेट्रोल डाल दो तो वो कुछ डालेंगे एक दशमलव जीरो सेवन इतना लीटर डालेंगे, मतलब एक लीटर 100 रुपये हो रहा है। अब आप सबको पता है पेट्रोल प्राइसेस अगर बढ़ जाते हैं तो वो डायरेक्टली हमारे एक मिडिल क्लास फैमिली के या एक इंडिविजुअल को बहुत ज़्यादा हर्ट करता है इकोनॉमिक लेवल पे, ठीक है। तो वैसा ही दूसरी भी हुआ, Rajasthan Sri Lanka Ganganagar where freight cost add up to state and central taxes, diesel भी बढ़ रहा है, पेट्रोल को जीएसटी में लाने की बात की जा रही है। बट यहाँ पर टोटल मुद्दा क्या आता है, क्या आपको इस एडिटोरियल के नोट्स बनाने हैं? नहीं। यहाँ से पूछा क्या जाएगा, यहाँ से पूछा जाएगा W P I C P I। आपको कि सर क्या ये पूछा जाता है एक्चुअल में W P I C P I? Yes, 2020 का इससे पहले जो UPSC का पेपर हुआ था उसमें डायरेक्टली WPI CPI का एक क्वेश्चन पूछा है, आप चेक कर सकते हैं उसको। तो WPI CPI है क्या, बहुत सिंपल है कि भारत में महंगाई कैसे मापी जाती है। सबसे पहले WPI के बारे में बता देता हूँ, होलसेल प्राइस इंडेक्स। अब ये वो होता है जहाँ पर होलसेल में कोई भी चीज़ आप ले रहे हो तो उसके बारे में जानकारी लेना, मतलब उससे उसके बेसिस पर महंगाई कैलकुलेट करना। बट क्या एक इंडिविजुअल आदमी या आप अगर किसी दुकान पे जाते हो तो बोलते हो क्या 100 चाय के वो दे दो, पैकेट दे दो, या 100 प्रिंटर दे दो, ऐसा तो नहीं कहते हो ना। आप कहोगे एक प्रिंटर दे दो, एक ग्लोब दे दो, आप बल्क में कभी नहीं खरीदते हो। तो हालांकि ये वाइडली यूज्ड इंडिकेटर है, इससे भी महंगाई मापी जाती है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री ये करती है, बट सभी जो ट्रांजैक्शन होते हैं बल्क सेल में इसको मापे जाते हैं। और एक क्रिटिसाइज ये किया जाता है कि ये सिर्फ गुड्स को ही कैलकुलेट करता है, सर्विसेज इसमें इंक्लूड नहीं है। इसका बेस ईयर 2011-2012 है, 2017 में ही चेंज किया गया। बेस ईयर का मतलब क्या होता है, 2011 में अगर किसी एक प्रिंटर की कीमत 100 रुपये है और अभी 2021 में उसी प्रिंटर की कीमत 250 रुपये है, तो आप कहोगे महंगाई कितनी बढ़ी है, 150 रुपये बढ़ी है, राइट। तो यही होता है बेस ईयर। फिर दूसरा महंगाई कैलकुलेट करने का तरीका है सीपीआई। ये एक रिटेल के बेसिस पर होता है, जैसे आप एक एक चीज़ खरीदते हो उसके बेसिस पे है। जनरली ये गुड्स और सर्विसेज दोनों को कैलकुलेट करता है। सीपीआई चार टाइप के होते हैं, industrial worker, agriculture labourer, rural labourer, rural urban combined होते हैं, ठीक है। तो जो पहले तीन हैं इसको कंपाइल करती है ministry of labour and employment, दूसरे को करती है सीएसओ, यानी कि अब वो एनएसओ में भी मर्ज हो गया तो एनएसओ आप कह सकते हो। बेस ईयर 2012 है।
फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ, जो डब्ल्यूपीआई और सीपीआई है उनमें वेटेज दिया जाता है फूड, फ्यूल और मैन्युफैक्चर, तीन चीज़ों को। तो पिछली बार 2020 का ही UPSC प्रीलिम्स आया था और ये हमने करवाया भी था। तो जो वेटेज है सीपीआई का वो 46% होता है, बट फूड का, ठीक है, वेटेज सीपीआई में, बट वहीं डब्ल्यूपीआई में फूड का वेटेज सिर्फ 24% है। ओके, तो रिसेंट अपडेट ये भी है, सीपीआई का जो इंडस्ट्रियल वर्कर बेस ईयर 2016 है और हाल ही में जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ऑप्ट किया सीपीआई को एज ए महंगाई मापने का तरीका, राइट। नेक्स्ट एडिटोरियल आता है, ये मैंने पूरा आपको बता दिया है। डेल्टा जो वेरिएंट है A Y dot one global concern की तरह रेस कर रहा है, बट उतना अभी वेरिएंट ऑफ कंसर्न नहीं है, सेंटर तो कहता है। Five of India leading laboratory जैसे मई में ये डेटा सबमिट किया गया। ऐसे ही बहुत सारे हमारे वेरिएंट है, जैसे यूके का वेरिएंट है, बट मैं उसे यूके का वेरिएंट नहीं बोलूँगा, ठीक है। A Y dot one, B dot one six one seven, dot two dot one, ये सब डेल्टा के वेरिएंट हैं, ठीक है, और धीरे धीरे फैल रहे हैं। भारत में इनका म्यूटेशन पे भी ध्यान दिया जा रहा है, ठीक है, तो ये पूरी चीज़ें बना रहे हैं। सेवरल कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया है द इंफ्रास्ट्रक्चर रिसोर्सेज ताकि इन म्यूटेशन को ट्रैक किया जाए। बट आपके मन में क्वेश्चन होगा, क्या सर इस एडिटोरियल के भी नोट्स बनाने हैं? मैं कहूँगा बिल्कुल भी नहीं बनाने हैं। इस एडिटोरियल में सिर्फ ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वेरिएंट, म्यूटेशन, इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है। Now what is the difference between a variant, mutant and strain? Okay, सबसे पहले स्ट्रेन जान लेते हैं। स्ट्रेन एक तरह से जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक होता है। जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक का मतलब क्या होता है, जैसे कोई फादर है और उसका बेटा है, सन है, तो हम कहेंगे हेयर उसकी जैसी है, नोज उसकी जैसी है, लिप्स उसके जैसे हैं, हैंड उसके जैसे हैं, फेस उसका जैसा है अपने फादर का जैसा, तो वही कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। तो स्ट्रेन को क्लासीफाई किया जाता है as a genetic characteristic, but precisely which feature should be considered important can differ from species to species. जैसे फॉर जम्स, जो जम्स होते हैं जो डिजीज क्रिएट करते हैं, strain might be microbes with a gene that confer resistance to antibiotic. मतलब जीन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या, मतलब बहुत सारे ऐसे डिजीज क्रिएट करते हैं और कैरेक्टरिस्टिक कैसे पता करोगे, मतलब बहुत सारे ऐसे जम्स होंगे जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होंगे, मतलब अगर हम उनमें दवा डाल रहे हैं तो फिर भी नहीं मन रहे हैं, तो इसका मतलब वो एक जीन कैरेक्टरिस्टिक हो गया, तो उसी को कहते हैं स्ट्रेन। स्ट्रेन का मतलब होता है कि स्पीसीज, हर स्पीसीज में अपना जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक होता है। तो एक एग्जांपल यहाँ पर दिया है कि जैसे एक पैथोजन है तो उसके बाद ये कैरेक्टरिस्टिक है कि हम कोई एंटीबायोटिक देते हैं उसको मारने के लिए तो वो उससे रजिस्ट कर पाएगा, तो यही होता है कि strain. Okay, different genetic character होना। म्यूटेंट क्या होता है फिर, बहुत सिंपल सी बात है यार, मैं कहूँगा कोरोना एक आरएनए वायरस है, आरएनए उसका जेनेटिक मटेरियल है, हमारे में डीएनए होता है, तभी तो बोलते हैं ना इसका डीएनए चेक करो, उसका डीएनए चेक करो, इसके बाल बाल काटा है तो इसका डीएनए चेक करो। तो म्यूटेंट बहुत सिंपल होता है कि जेनेटिक मटेरियल में ही चेंज आ जाना और कुछ नया बन जाना, उसे म्यूटेंट कहेंगे। अच्छे से समझना, बहुत सिंपल है। तो डीएनए और आरएनए जो जेनेटिक मटेरियल में ही चेंज आना, अब ये आपको कि चेंज कैसे आता है सर, बहुत सिंपल है। कोरोना वायरस हमारी बॉडी में एंटर किया, उसने अपना जेनेटिक मटेरियल रिलीज किया। अब जो वो मल्टीपल करता है ना, मल्टीप्लिकेशन अपनी कॉपी बनाता है, तो उस दौरान जेनेटिक मटेरियल खुद का ही जो डीएनए सीक्वेंस होता है या आरएनए सीक्वेंस होता है वो चेंज हो जाता है, ठीक है, रैपिड में। तो उसी को कहेंगे म्यूटेशन। और म्यूटेशन इतना ज़्यादा खतरनाक होता है, कभी-कभी ये बहुत ज़्यादा, कभी-कभी नॉर्मल से कम भी हो जाता है, बट कभी-कभी वाइल्ड टाइप भी बन जाता है, क्योंकि जब जेनेटिक मटेरियल चेंज होगा तो किसको क्या पता यार क्या बनने वाला है, तो उसे म्यूटेशन कहते हैं। समझ में आया? म्यूटेशन में जेनेटिक मटेरियल ही चेंज हो जाता है। आप कहोगे वेरिएंट क्या होता है, फिर मैं बहुत सिंपल सी बात बताऊंगा। वेरिएंट का मतलब मैं कहूँगा अगर ये फादर है, फिर उसके पिताजी हैं, फिर ग्रेट ग्रैंडफादर हैं, फिर ग्रेट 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 ग्रैंडफादर हैं, फिर ग्रैंड ग्रैंड ग्रेट फादर हैं, मजाक कर रहा हूँ। तो बात ये आती है कि जो ये जहाँ से ये इमर्ज होके आया तो इसे हम कहते हैं वेरिएंट, मतलब ये लीनिएज कहाँ का है। अब ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर से सिंपल सी बात है, अगर आप देखोगे और अभी 2021 का उनका पोता पर पोता देखोगे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा। तो इतना ज़्यादा वो संघर्ष करके जो आए, बीच में चेंजेस हुए, तो जो ये एक्सटर्नल जो सबसे ज़्यादा जो पहले के थे, जो लीनिएज थे, वही वेरिएंट होता है कि कहाँ से फर्स्टली ये आइडेंटिफाई किया गया, ठीक है। तो scientist who build family tree use the term lineage to label distinct branch, right. जैसे यूके का वेरिएंट है, मैं कहूँगा इंडिया का वेरिएंट है, हालांकि अब तो ये नाम नहीं दे रहे हैं, क्यों नहीं दे रहे हैं वो मैंने आपको बता दिया है। ओके, नाउ नेक्स्ट है America mistake in the forever war. ये अमेरिका और तालिबान के रिलेशन के बेसिस पर हुआ क्या, बहुत सिंपल सी बात है, इसके नोट्स नहीं बनाने, मैं डायरेक्टली आपको ये पूरा एडिटोरियल समझा देता हूँ। यह है अपना अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की बाउंड्री टच है अपने प्यारे भारत से। यहाँ पर है बकेत सा पाकिस्तान, और पाकिस्तान हमेशा हीरो बनने का ट्राई करता है, बट ये हीरो है नहीं, ठीक है। ओके, यहाँ पर अपना है अमेरिका जो कि वर्ल्ड लीडर है। अफगानिस्तान में तालिबान जो है एक टेररिस्ट ग्रुप है, वो अभी उसने अपना बेस बनाया है। अभी जो सरकार बन रही है तालिबान और अशरफ गनी दोनों मिलके बना रहे हैं। हुआ क्या था, यूएस ने पहले तालिबान को कम करने के लिए, स्टेबिलिटी लाने के लिए अपने ट्रूप्स यहाँ पर भेजे थे, और तालिबान ने बोला था कि अपने ट्रूप्स को हटा लो, हम यहाँ पर स्टेबिलिटी मेंटेन करेंगे, क्योंकि सिविलियंस को ये मारते रहते थे। तो अमेरिका ने कहा ठीक है, हम स्टेबिलिटी बनाने के लिए अपने ट्रूप्स को हटा देंगे। तो क्या यहाँ पर पूरा मुद्दा ये है कि क्या ट्रूप्स को हटाना अफगान जो अमेरिका का एक सबसे बड़ा ब्लंडर था? तो यहाँ पर बोला जा रहा है हाँ। ऐसा क्यों? क्योंकि तालिबान तो यही चाहता था कि अमेरिका अपने ट्रूप्स हटाए और हम ज़्यादा से ज़्यादा अफगानिस्तान का एरिया कब्जाएं, ठीक है। तो ये पूरा था। तो यहाँ पर पूरा ही बता जा रहा है कि America mistake in the forever war, America को अपने ट्रूप्स नहीं रिमूव करने चाहिए थे। ओके, आप कहोगे ठीक है, और किसी देश ने क्यों नहीं किया? मैं कहूँगा अमेरिका जो वर्ल्ड लीडर ये चाहता है कि सभी देशों में वर्ल्ड लीडर जो होगा वही तो करेगा, तो सभी देशों में स्टेबिलिटी आए, इसलिए उन्होंने अपने ट्रूप्स रखे थे। अब ठीक है, तो तालिबान ने यही कहा था कि अपने ट्रूप्स हटाओ, हम क्या करेंगे, सीज फायर जो है वो मेंटेन रखेंगे। बट अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, तालिबान और बेस ऑक्यूपाई कर रहा है और अमेरिका की ये मिस्टेक मानी जा रही है। तो धीरे धीरे सभी देशों को अभी अफगानिस्तान का इशू बहुत अच्छे से समझना होगा, क्योंकि वहाँ पर तालिबान बहुत ज़्यादा अपने बेसिस को बढ़ा रहा है, राइट। चलिए नेक्स्ट है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम प्रॉपर यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जुडिशियल फेयरनेस होनी चाहिए। बट यहाँ पर एक ही, इस पूरे आर्टिकल में एक ही मुद्दे को फोकस किया है, बट मैं आपको जो UPSC मेंस का क्वेश्चन बताऊंगा वो पूरा ओवरऑल अच्छे से कवर किया गया होगा। बट यहाँ पर एक ही पर्टिकुलर मुद्दे को हम डिस्कस कर लेते हैं। हुआ क्या था, 2013 में तरुण तेजपाल एक एडिटर है न्यूज़ मैगजीन का, तो उसको रिसेंट जजमेंट में उसको छोड़ दिया गया और ऐसा बोला गया था कि 2013 में वीमेन के अगेंस्ट सेक्सुअल असॉल्ट किया था तरुण तेजपाल ने। बट यहाँ पर क्या हुआ था कि उस समय लोअर जो कोर्ट में ये जब ये चीज़ें गई थी तो यहाँ पर उतनी ज़्यादा सेंसिटिविटी नहीं दिखाते हैं lower court against the women, awareness of section on criminal laws उतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं थी। तो इसके चलते हुए आप ये मुद्दा समझ गए होंगे कि सेक्सुअल असॉल्ट का ये पूरा केस है और इसको कितना ज़्यादा सेंसिटिव लेते हैं, कितना ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, उस पूरे बेसिस पर बोला जा रहा है। एक सौ बहत्तरवीं रिपोर्ट है, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की रिकमेंडेशन है। इसमें दो चेंजेस किए गए एविडेंस एक्ट में। पहला ये है कि जिस विक्टिम के साथ सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है उसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक को आप उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं समझोगे, ऐसा बोला गया। Defence was not permitted to put question to a witness in the cross examination about the general moral character. यानी कि अगर जिसके साथ सेक्सुअल करेक्टर है, मतलब मान के चलो कि कोई एक वीमेन है, गर्ल है, अगर उसके सेक्सुअल रिलेशन है तो वो उसकी अपनी चॉइस है, राइट टू लाइफ है, आर्टिकल 21 है, तो आप उस पर्टिकुलर गर्ल के, वीमेन के किसी दूसरे के साथ सेक्सुअल अगर रिलेशन है तो उसकी पर्सनल चॉइस है वो, ठीक है, वो रखे ना रखे उसकी मर्जी है। तो उसके बेसिस पर आप उसके कैरेक्टर को जज नहीं कर सकते, ऐसा वन सेवेंटी सेकेंड रिपोर्ट में, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है जिसके अगेंस्ट सेक्सुअल असॉल्ट होता है उसके जनरल कैरेक्टर पर सवाल उठाए जाते हैं। तो जिसमें one seventy second law commission of India की रिपोर्ट आई, तो आपको ये ज़रूर मेंशन करना है कि ये क्या एक अच्छी चीज़ की क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में, ठीक है। मैंने बोला ना ये एक ही पॉइंट को यहाँ पर फोकस किया जा रहा है, बट मैं यहाँ पर जो UPSC मेंस का क्वेश्चन बताऊंगा वो फिर स्टीरियोटाइप भी बना देते हैं। और दूसरा इंडियन पीनल कोड में 1983 इसमें सुधार किया गया और बोला कि जो अगर जिसके अगेंस्ट सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है, अगर उसकी आइडेंटिटी आप रिलीज करते हो तो ये पर्टिकुलर जो एक्शन है वो पनिशेबल कहलाएगा। उनकी आइडेंटिटी को आपको छुपाना चाहिए अंडर द सेक्शन 228A, ठीक है। तो आप कहोगे कि अभी वीमेन के अगेंस्ट जो सेक्सुअल असॉल्ट होता है उसके लिए कोई कानून है, रिकमेंडेशन बहुत अच्छा किया गया है, तो पहला ये कर दोगे, दूसरा आप कहोगे आइडेंटिटी भी छुप जाती है, तीसरा एट द एंड आप कहोगे कि proper investigation, unbiased honest justice law के अकॉर्डिंग ये जांच होनी चाहिए। तो आई थिंक मैं आपको वीमेन के लिए तो बहुत अच्छे पॉइंट बता चुका हूँ जो आप अपने सॉल्यूशन में लिख सकते हैं। UPSC मेंस में क्वेश्चन आएगा कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में जो वीमेन के अगेंस्ट सेक्सुअल असॉल्ट होता है उसके लिए सॉल्यूशन दो, तो एक तो ये वाली रिपोर्ट दोगे, एक ये दे दोगे, एक ये दे दोगे, बस तीन पॉइंट में डेढ़ सौ जो क्वेश्चन का आंसर बन जाता है आपका। बट फिर भी मैं UPSC मेंस क्वेश्चन में criminal justice system GS paper two का एक बेहतरीन सा ये टॉपिक है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम वो ये बहुत सिंपल सी बात है, जो गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं क्राइम को ट्रैक करना, क्राइम को रोकना, ये सब उनका काम रहता है, तो वही है criminal justice system. Okay, objective ये है कि क्राइम को रोकना, क्रिमिनल्स को पनिश करना, क्रिमिनल्स को रिहेबिलेट करना, विक्टिम को कंपनसेट करना, ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर ये सब चीज़ें आती हैं। ओके, इंडियन पीनल कोड में जो है 1833 में ये सबसे पहले चार्टर फर्स्ट लॉ कमीशन ने इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। हालांकि 1860 में उसको फिर से ड्राफ्ट किया गया। सीआरपीसी बनाया गया 1974 में। और क्यों क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को ज़रूरत है? इनएफेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा है यार, केसेस बहुत ज़्यादा पेंडिंग है, तीन से चार करोड़ केसेस पेंडिंग है, बहुत सारे लोग अंडर ट्रायल हैं। अंडर ट्रायल मतलब उनको पता ही नहीं है कि यार हमारी बेल कब होने वाली है, इन्वेस्टिगेशन अच्छे से नहीं होती है। मलीमत कमेटी की रिपोर्ट आपसे डायरेक्टली प्रीलिम्स में यह पूछा जा सकता है कि with respect to Malimath committee report it is for, it is for आपको आएगा criminal justice system, it is for space research, Malimath committee report third, it is for jail prisoners, fourth none of these. तो आंसर हो जाएगा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को रिफॉर्म करने के लिए। पुलिस इन्वेस्टिगेशन, माधव मेनन कमेटी भी इसलिए थी, ठीक है, ऑफेंस को क्लासीफाई करना। तो ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का ओवरऑल टॉपिक भी मैंने आपको पढ़ा दिया UPSC मेंस के बेसिस पर। नेक्स्ट है needed full disclosure on electoral bond. Supreme court ने अभी सजेशन दिया कि match the following on political donation is impractical and incorrect. मैं यहाँ पर पूरा बताऊंगा, हालांकि ये पूरा आर्टिकल पॉलिटिकल ओरिएंट है, पूरा बताया है कि कहाँ कहाँ से इलेक्टोरल बॉन्ड मिलेंगे, बट आपको अभी ये वाला के नोट्स नहीं बनाने, नोट्स जो हम देंगे वो आपको बनाने हैं। Now electoral bond general studies paper two, transparency accountability में पूछा जा सकता है। इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम 2018 में शुरू की गई थी, 2 जनवरी 2018 को, ताकि पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग दी जा सके। ओके, दूसरा इलेक्टोरल बॉन्ड जो मल्टीपल, आप एक हज़ार रुपये का ले सकते हो, दस हज़ार का, एक लाख का, दस लाख का, एक करोड़ का, मैक्सिमम लिमिट कोई भी नहीं है। स्टेट बैंक को ऑथराइज रहता है।
इलेक्टोरल बॉन्ड, आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास जाओगे, आप बोलोगे आ, मुझे इलेक्टोरल बॉन्ड चाहिए, आप कहोगे कहोगे चलो दस हज़ार का चाहिए, तो वो आपको एक पेपर दे देगा और वो पंद्रह दिन तक वैलिड रहेगा। ये याद रखना, पंद्रह दिन के अंदर ही, जैसे आपने एक तारीख को ख़रीदा तो पंद्रह तारीख होने से पहले उसको अपनी पॉलिटिकल पार्टी जिसको भी आप फंड देना चाहते हो वो पेपर उसको देना पड़ेगा। और पॉलिटिकल पार्टी फिर उसी बैंक में जाएंगे और बोलेंगे कि चलो दस हज़ार रुपये निकालो। अब एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन, इलेक्टोरल बॉन्ड किस पार्टी को दिए जा सकते हैं जिसने पिछले लोकसभा के इलेक्शन में या स्टेट इलेक्शन में total according to representative of people act 1951 at least एक परसेंट उसको टोटल अगर सौ परसेंट वोट मिले तो एक वोट उस पॉलिटिकल पार्टी को मिलना ही चाहिए, ठीक है, तभी वेरीफाई होगी कि उसको इलेक्टोरल बॉन्ड मिलेंगे या नहीं, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी बहुत सारी नई पार्टी होती हैं उनको एक परसेंट भी वोट नहीं मिलते हैं। ओके, तो बॉन्ड जो अवेलेबल हैं वो सिटीजन ऑफ इंडिया खरीद सकता है, इनकॉर्पोरेट और एस्टेब्लिश इन इंडिया, जो यहाँ के ही लोग हैं वही उस बॉन्ड को खरीद सकते हैं for a period of ten days each in the month of January, April, July, October में हर दस दिन दिन एसबीआई इसको ओपन करती है। कभी-कभी अपनी ज़रूरत अनुसार कभी जो इलेक्शन का मंथ अगर अक्टूबर में ना हो सितंबर में हो तो सितंबर में भी खोला जा सकता है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के कहने पर। ओके, क्या डोनर का नाम मेंशन होगा उस बॉन्ड में? बिल्कुल भी नहीं। ओके, तो ये सब चीज़ें हैं। अब नाउ कंट्रोवर्शियल क्यों है ये, क्या इसमें खराबी है? ना ही donor who could be individual और कॉर्पोरेट हो सकता है, मैं भी हो सकता हूँ, मुकेश अंबानी भी हो सकता है। Not the political party is obligated to reveal whom the donation comes from. कहाँ से डोनेशन आया है पॉलिटिकल पार्टी को रिवील करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहला चैलेंज ये है। तो मैं कहूँगा यार कोई ट्रांसपेरेंसी बची नहीं यहाँ पर। अब 2019 में Supreme Court held that all political party who had received donation through electoral bond must submit detail in Election Commission of India. 2019 में पॉलिटिकल पार्टीज को बोला गया कि आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सबमिट करोगे डिटेल, बट पब्लिक में नहीं करोगे, फिर भी ट्रांसपेरेंसी कहां पर आई? दूसरा फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशनल जो प्रिंसिपल है freedom of political information which is an integral part of article 19 of the constitution, इसमें कुछ वायलेशन आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। ट्रांसपेरेंसी डिफीट हो जा रही है, पता नहीं चल रहा कि आप किसको दे रहे हो, पर्पस क्या है। Government is always in position to know the donor is because the bonds are purchase through SBI. This asymmetry of information threaten to the colour of process in favour of whichever political party is ruling at the time. अब यहाँ पर ठीक है, आपको एसिमेट्री तो देखने को मिलती है कि किसने खरीदा किसको नहीं मिला, ये पता नहीं चलता, बट ब्लैक मनी के लिए ये सबसे बड़ा सोर्स है। देखो पहले क्या था, पहले मैं बता देता हूँ, बहुत सिंपल था। पहले हुआ क्या करता था, जो ऐसे कोई कंपनी है, जैसे मुकेश अंबानी की कंपनी है, और वो सिर्फ अपने प्रॉफिट का 7.5% ही दे सकती है। अगर उसको 100 करोड़ रुपए का फ़ायदा है तो पॉलिटिकल डोनेशन सिर्फ 7 करोड़ दे सकती है। बट अब तो ये भी नहीं है, अब इलेक्टोरल बॉन्ड आप बिना मैक्सिमम लिमिट के कितने भी खरीद सकते हो। मुकेश अंबानी चाहिए तो 200 करोड़, 1000 करोड़, 5000 करोड़, 10,000 करोड़ वो बीजेपी गवर्नमेंट को दे सकता है या कांग्रेस गवर्नमेंट को दे सकता है। तो इतना बड़ा अभी ब्लैक मनी के लिए बैक चैनलिंग है। मुकेश अंबानी ने सपोज मान के चलो, मैं कुछ कह नहीं रहा हूँ, हाइपोथेटिकल एग्जांपल, कि ब्लैक मनी से पैसा कमाया, मे बी, चलो मुकेश अंबानी नहीं, एक्स पर्सन जो कि बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, एक्स ब्लैक मनी से पैसा कमाया और वो अब क्या कर रहा है, बीजेपी को दे रहा है, तो वो तो वाइट मनी बन गई ना। समझ में आया, क्योंकि कोई लिमिट ही नहीं है ना। आप सबको पता होगा अमेरिका का एक साउदर्न कंट्री है एल सल्वाडोर, 9 जून को पहले दुनिया भर की पहली कंट्री बन चुकी है जिसने बिटकॉइन को as a legal tender accept कर लिया है। आ, इसकी करेंसी थी डॉलर एल सल्वाडोर की, ये पूरा बता चुका हूँ, ठीक है। तो इन्होंने अभी क्या करा, डॉलर को हटा के बिटकॉइन को एज ए लीगल टेंडर बना दिया गया। अब इन्होंने ये बोला कि दुकानदार से आप लो, जो दुकानदार बिटकॉइन एक्सेप्ट नहीं कर रहे तो सरकार क्या कर सकती है, उन बिटकॉइन के बदले डॉलर भी उनको दे सकती है, ठीक है। तो उनको ये ट्रस्ट दिलवाने के लिए, कहने का मतलब अब जो बिटकॉइन है एक लीगल टेंडर बन चुके हैं। बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है। क्रिप्टो करेंसी क्या होती है? क्रिप्टो करेंसी एक वर्चुअल करेंसी है, मतलब जैसे वर्चुअल वॉलेट में आपका पैसा होता है, पेटीएम में जैसे आपके पैसे होते हैं ना, एक तो बैंक से लिंक होता है, एक पेटीएम वॉलेट होता है, तो वही पैसा वर्चुअल करेंसी होता है। अब सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि यार जो क्रिप्टो करेंसी होती है वो डिसेंट्रलाइज्ड है, मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या आपका जो सेंट्रल बैंक है उसको रेगुलेट नहीं कर रहा, तो यानी कि मतलब अगर उसकी वैल्यू गिरे तो आप रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास नहीं जा सकते हो। एज ए इंडियन गवर्नमेंट उनको अपने जो मिडिल क्लास लोगों की चिंता रहती है, जो पुअर लोग हैं उनकी चिंता रहती है, तभी तो सरकार कहती है गैम्बलिंग बैन कर दो, ये सब बैन कर दो, ठीक है, जिसमें आपका लॉस होगा। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत में 2000, देखो सबसे पहला ट्रांजैक्शन भारत में 2010 का हुआ था क्रिप्टो करेंसी का, मतलब ये डिसेंट्रलाइज्ड है, इसमें कोई सेंट्रल अथॉरिटी उसको चलाती नहीं है, राइट। इसके जो ट्रांजैक्शन है वो ट्रांसपेरेंट रहते हैं, बट कोई ऐसा नहीं है कि केंद्र की कोई बैंक इसको चला रही है। 2013 से 2018 में बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया था क्रिप्टो करेंसीज को, और इवन 2018 में तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बोला था कि क्रिप्टो करेंसी की ट्रेडिंग में बैन कर दिया गया 2018 में, बट सुप्रीम कोर्ट को पता था कि यार बैन करना एक अच्छा सॉल्यूशन नहीं है, तो 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इस बैन को हम हटाते हैं। आप क्रिप्टो करेंसी में आप अपना जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हो। हाल में ही भारत सरकार एक बिल लाने वाली है इंडिया के, draft crypto currency regulation official digital bill 2021। अब इसमें क्या होगा कि जितने भी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज हैं उनको तो क्रिमिनलाइज करेंगे, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया खुद की अभी डिजिटल करेंसी बनाने वाली है, या जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बैक्ड डिजिटल करेंसी होगी, राइट, जो कि ये अच्छी बात है। और ड्राफ्ट बिल अभी पार्लियामेंट में नहीं आया है, बट यहाँ पर यह होगा कि अच्छे से इसको करना चाहिए और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाना चाहिए। ओके, यूके ने भी क्लासीफाई किया है बहुत सारी क्रिप्टो करेंसी को एज ए प्रॉपर्टी और लीगल फ्रेमवर्क के अंदर रखा है, तो भारत को भी क्रिप्टो करेंसी का यूज़ करना चाहिए और लीगल फ्रेमवर्क के अंदर रखना चाहिए। चलो मुझे आप लोग बताना, पांच क्रिप्टो करेंसी के नाम बता दो, ठीक है, और हल्का सर्च भी करना उनके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर से प्रीलिम्स के बेसिस पर कैसा क्वेश्चन आएगा कि comment on the crypto currency, their challenges and solutions, ठीक है। और बिटकॉइन तो ऐसा है कि यार बहुत सारे इलीगल वेपन अगर खरीदने हो तो बिटकॉइन से भी खरीदा जा सकता है। और बिटकॉइन का सबसे नेगेटिव बात यह है कि किसने कहाँ से खरीदा ये पता नहीं चलता, प्राइवेसी बहुत ज़्यादा है इसमें। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि अठहत्तर हज़ार जो टन राइस प्रोक्योर हम करते हैं फूड सिक्योरिटी के लिए, उसको इथेनॉल बनाने के लिए यूज़ करेंगे। और इथेनॉल क्यों बना रहे हैं आप सबको पता है, पेट्रोल में मिक्स करने के लिए, ताकि अगर 100% पेट्रोल होगा आपकी गाड़ी में तो वो बहुत ज़्यादा सी ओ टू एमिशन करेगी, और 20% इथेनॉल मिला देंगे उस पेट्रोल में तो एमिशन कम होगा। ओके, भारत सरकार ने कंफर्म किया कि पहले डेथ हो गई है रिएक्शन वैक्सीन से। आप कहोगे इससे कैसे क्वेश्चन आएगा? इससे जनरली मेंस में क्वेश्चन आता है, और प्रीलिम्स में ये आएगा कि इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम क्या है, और मेंस में आएगा इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम क्या। इसका हम क्वेश्चन कर चुके हैं, मैं इसको शो कर देता हूँ आपको। अगर आप हमारे पेड यूज़र हैं, सिर्फ इथेनॉल ब्लेंडेड अगर आप चैट में लिखोगे तो आपको देखो ग्यारह जून का क्वेश्चन मिल जाएगा। आज है तो हमने ये कुछ चार पाँच दिन पहले ही पढ़ा है। Examine the need for ethanol blended programme in India, challenges क्या हैं और सजेस्ट ए रोड मैप। आप कहोगे सर इसके मुझे वो चाहिए, नोट्स चाहिए, तो मैं कहूँगा कोई दिक्कत नहीं। आप, आप कहोगे सर हिंदी माध्यम के लो, हिंदी माध्यम के। आप कहोगे इंग्लिश मीडियम के हो, इंग्लिश मीडियम में आई थिंक पेड यूज़र इसमें शेयर करना मैं भूल गया हूँ, इलेवंथ जून का इंग्लिश मीडियम के लिए, बट ये हिंदी मीडियम के नोट्स भी आप पढ़ोगे तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। ओके, तो नाउ सिक्सटी एट साल का जो ये पर्सन है उसको सीवियर एलर्जिक रिएक्शन की वजह से उसकी डेथ हुई, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने कंफर्म किया, कोई मुद्दा ये है प्रीलिम्स और मेंस में आने का नहीं है। यूएस चाहता है कि हम डोमेस्टिक टेररिज्म को ख़त्म करें, और नाटो का ये स्टेटमेंट आया है, statement by NATO is a slander. Chinese mission to European Union announced a NATO statement that declared Beijing a security challenge, saying China is a force for peace but will defend itself if threatened. Right. NATO की कंट्री चाइना को क्रिटिसाइज करते रहती हैं कि बहुत ज़्यादा वायलेशन ये करती हैं। US Russia ties are at the impasse, Kremlin official हमारे काम का नहीं है। ताइवान में, ताइवान एक कोई बोल देता है कि ताइवान एक अलग कंट्री है तो चाइना हमेशा गुस्से में आ जाती है। चाइना तिब्बत को जैसे हथिया रही है, ताइवान को भी ऐसे ही हथिया रही है, राइट। तो ताइवान रिपोर्ट कर रहा है largest incursion by Chinese forces, at least पंद्रह लोग मारे गए सोमालिया के सुसाइड अटैक में। और क्या काम है, चाइना के साइंटिस्ट ने डिनाई किया कि वुहान की जो लैब लीक थ्योरी है उसको हम नहीं मानते। ओके, तो ये पूरा डिटेल में हमने डिस्कस कर लिया है। चलिए आप लोगों के लिए कमेंट पढ़ लेते हैं। नीप बंसल ठीक है, सही आंसर है, no time issue sir, thank you Rose. अभी पास sir, what is the benefit of G seven countries in purchasing vaccine from India and देखिए अभी पास दास, अभीपसा दास जी, जी सेवन कंट्री अगर परचेज कर रही है वैक्सीन इंडिया से तो भारत को ही तो फ़ायदा होगा ना, भारत एक्सपोर्ट करेगी, पैसे में देगी तो इकोनॉमिक बढ़ेगा value build. Thank you sir, quality increase hundred percent, thank you sir, thank you Shubho Kundu, perfect initiative, thank you sir. G seven summit sir time का कोई इशू नहीं है, okay thank you Jot Kaur. श्रीमान लास्ट एनालिसिस से दो तीन प्रीलिम्स डेली सॉल्व करवाते स्टार्टिंग में तो हम लोगों को भी हेल्प भी होता और नॉलेज भी मिलता, by the way as your wish. Thank you Kumar Arun, हम इस पर ठीक है विचार करेंगे और मे बी उसको इम्प्लीमेंट भी करेंगे। Great explanation but please sir don't stop. Death Valley बिल्कुल दिक्कत नहीं है यार, दो साल से हम करवा रहे हैं, कोई स्टॉप नहीं किया जाएगा। ठीक है, हेडक्वार्टर आपने बताया सर, एनसीईआरटी कंप्लीट है उसका। श्वेता कुमारी आप हमारी टेस्ट सीरीज ले सकते हैं फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ की, सिक्स टू ट्वेल्थ है, ऐसी टेस्ट सीरीज आपको कहीं नहीं मिलेगी और इतने अफोर्डेबल प्राइसेस में, सिर्फ फाइव हंड्रेड में आपको सिक्स टू ट्वेल्थ सभी सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज मिल रही है। हाँ, हैंड ओवर सही आंसर है, रिकवरी प्रमोटिंग फ्यूचर। ओके, आपने ये आप नोट्स बना सकते हो सभी लोग। Thank you Vinay. Priya Sinha six twelfth eleven बजे एन सी ई आर टी कर लूँ तो रहेगा कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करने के लिए, आई हैव टाइम, यस कर सकते हो। इतना ज़्यादा इलेवन ट्वेल्थ बायोलॉजी की दिक्कत नहीं है यार, इलेवन ट्वेल्थ बायोलॉजी करने की दिक्कत नहीं है, बायोलॉजी के चार चैप्टर पढ़ लेना लास्ट ट्वेल्थ क्लास के। Thanks sir, thank you Abhay, thank you. So we can counter nepotism sir, how we can counter encounter nepotism, ठीक है इसको बताएंगे। नाटो हेडक्वार्टर, नेपोटिज्म आपको जनरली कहाँ देखने को मिलेगा, मैं बॉलीवुड के बारे में बात नहीं करूंगा, मैं बात करूंगा यूनिवर्सिटीज़ में। अगर आप यूनिवर्सिटीज़ में देखोगे तो प्रेसिडेंट, गवर्नर, इन सब के जो रिश्तेदार होते हैं जनरली इनके चांसलर भी बन जाते हैं कभी-कभी। इस पर नेपोटिज्म कम करने की बात है। तो इसमें क्या होगा, एक ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, एक कमेटी बिठाएंगे, प्रॉपर सिलेक्शन होना चाहिए। Okay, G seven theme is climate crisis, नई थीम अलग होती है। No time issue but screen sharing में शुभम पाल जी आप थोड़ा सा इंटरनेट का वो बढ़ाना, ठीक है, विजिबिलिटी में भी फोर एट्टी में। सर ये बीच में चलती चलती न्यूज़ के वाव क्रीम देखना ज़रूरी है क्या?
किन्होंने किया? सौरभ लोचन जी। <laughs> हाँ वाह क्रीम तो देखनी पड़ेगी यार, ठीक है। G seven build back better, build back better, no time issue, no time issue. I drop, good morning, good morning. तो यहाँ पर मेहुल चौकसी की फ़ोटो है तो एंड गोड मेहुल चौकसी ही रख देते हैं। Thank you, have a nice day.